से मैं सरिता शर्मा। आज हम डबल कलर पैटर्न बनाएँगे फ्रेंड्स। इस design को आप कार्डिगन में, बेबी स्वेटर में इस design को आप डाल सकते हैं। इस design को बनाने के लिए आपने फंदे लेने four multiple plus two additional. Border बनाएँगे। बॉर्डर बनाने के बाद रॉन्ग साइड से आप इस design को बना सकते हैं। आप अपना बॉर्डर कंप्लीट करेंगे। ये देखिए मैंने एक छोटा सा बॉर्डर बना दिया। बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद आपने रॉन्ग साइड से इस design को बनाना है। जो भी कलर आप लगाना चाहते हैं वो कलर आप इसमें ऐड करेंगे और एक नॉट यहाँ पर आप लगा लेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने नॉट को लगा दिया है। अब ये देखिए यहाँ से हमने ग्रीन कलर से फर्स्ट रो बनाएँगे। रॉन्ग साइड से तीन फंदे हम रॉन्ग साइड से सीधे बना लेंगे। ये देखिए अब धागे को हम अपनी साइड करेंगे और एक फंदे को हम उतारेंगे, फिर धागा हम घुमाएँगे, फिर ऐसे ही रिपीट करेंगे। वन टू और थ्री फंदे हम उल्टे बनाएँगे। धागे को अपनी साइड करेंगे, एक फंदे को हम उतारेंगे, धागे को पीछे करेंगे, फिर ऐसे ही रिपीट करेंगे। तीन फंदे हमने ये सीधे बनाने रॉन्ग साइड से। धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदे को हम इस तरीके से स्लिप करेंगे, धागे को घुमाएँगे और वन टू और थ्री फंदे हम सीधे बनाएँगे। फिर धागे को आगे करेंगे, एक फंदे को उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे और ये दो फंदे हम इसमें अब ये सीधे बनाकर इस रो को हम कंप्लीट करेंगे। फर्स्ट रो रॉन्ग साइड से। राइट साइड से सेकंड रो बनाएँगे। ये देखिए टू फंदे हम इसमें सीधे बनाएँगे और इस फंदे को हम एज इट इज़ उतार देंगे। फिर ऐसे ही वन टू और थ्री फंदे राइट साइड से हम सीधे बनाएँगे, इस फंदे को उतारेंगे और फिर ऐसे ही रिपीट करेंगे, सीधे बनाएँगे, इस फंदे को उतारेंगे, फंदे को उतारेंगे और ये तीन फंदे भी अब हम सीधे बना लेंगे। राइट साइड से सेकंड रो को हम इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे। रॉन्ग साइड से थर्ड रो बनाएँगे और अपने कलर को हम चेंज करेंगे और यहाँ पर design को हम सेट करेंगे। ये देखिए ये बीच वाला जो फंदा है इस फंदे पर आपने ध्यान देना और ये वाला फंदा और ये ये तीन फंदे हमने सीधे बनाने हैं रॉन्ग साइड से। इस फंदे को हम उतारेंगे और इस फंदे को हम बनाएँगे। तो अब ये देखिए ये एक फंदा हम इसमें सीधा बना लेंगे, इस फंदे को हम उतारेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, इस फंदे को हम उतारेंगे, धागे को फिर घुमाएँगे और इन तीन फंदों को हम यहाँ से सीधा बनाएँगे। वन टू और ये थ्री फंदे सीधे। फिर धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदे को उतारेंगे, धागे को घुमाएँगे। आपने ये ध्यान देना है कि ये तीन फंदे, बीच वाला और ये दोनों फंदे, इन दोनों फंदों को आपने रॉन्ग साइड से सीधा बनाना है। ये देखिए धागे को अपनी साइड करेंगे, एक फंदे को उतारेंगे, धागे को घुमाएँगे और फिर ऐसे ही तीन फंदों को हम इसमें सीधा बना लेंगे।
धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उतारेंगे, धागे को घुमाएँगे, ऐसे ही वन, टू और थ्री फंदे हम इसमें सीधे बना लेंगे। धागे को अपनी साइड करेंगे, इस फंदे को हम उतार देंगे। ये देखिए रॉन्ग साइड से थर्ड रो हमारी कंप्लीट साइड से फोर्थ रो बनाएँगे, एक फंदा, इस फंदे को हम उतार लेंगे।
राइट हो गई।
अब ये तीन फंदे हम इसमें सीधे बनाएँगे, एक फंदे को उतारेंगे, ऐसे ही वन, टू और थ्री फंदे हम सीधे बना लेंगे, एक फंदे को उतारेंगे और ऐसे ही वन, टू, थ्री फंदे सीधे, एक फंदा उतारेंगे, वन, टू और थ्री, इस फंदे को उतारेंगे और इसको सीधा बना लेंगे। ये देखिए ये रो हमारी यहाँ पर कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड से फिफ्थ रो बनाएँगे, फोर्थ रो हमारी कंप्लीट हो गई। अब ये देखिए वन, टू और थ्री फंदे हम इसमें सीधे बनाएँगे, धागे को अपनी साइड करेंगे और इसको उतारेंगे, फिर धागे को घुमाएँगे। ये देखिए बीच वाला फंदा और दो ये वाले फंदे, तब भी आप कलर चेंज करेंगे तो आपने इस बात का ध्यान रखना है। धागे को अपनी साइड और ये देखिए, ये देखिए इस बात का ध्यान रखना है कि एक फंदा हमारा ये कलर आएगा तो दो फंदे हमारे इस कलर के आएँगे, ये आपने ध्यान रखना। अब ये देखिए धागे को घुमाएँगे और इन फंदों पर हमने रॉन्ग साइड से सीधा बनाना है। धागे को अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उतारेंगे, धागे को घुमाएँगे, ऐसे ही अब इन्हें हम सीधा बनाएँगे। वन, टू और थ्री, फिफ्थ रो को हम इसी तरीके से कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स ये design हमारा बनकर कंप्लीट हो गया। टू रोज़ आप रिपीट करते जाएंगे और अपने कलर को चेंज करते जाएंगे तो आपका ये design फ्रेंड्स बन जाएगा। बड़े पैटर्न में आपको ये design कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। ये देखिए। और फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।